नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं Ashok Wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम डायरेक्ट हिट। आज दस हजार कार्यकर्ताओं का बड़ा सम्मेलन राष्ट्रीय कार्यकारिणी भारतीय जनता पार्टी की दिल्ली में शुरू है। जेपी नड्डा, अमित शाह, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, तमाम लोग मोदी की गारंटी को रेखांकित कर 2024 के चुनाव में मोदी की गारंटी ही नारा होगा, ये करीब करीब अब तय कर चुके हैं। दूसरी ओर किसानों का आंदोलन पांचवें दिन के अपने चरम पे है। पुलिस किसानों को आगे जाने नहीं दे रही है, किसान बैठे हुए हैं। रविवार को कल फिर एक सरकार से मुलाकात होगी, सरकारी मंत्रियों से, उसमें से कुछ कॉन्क्रीट निकलने का, निकलने की आशा सभी को है, सरकार की तरफ से भी और किसानों की तरफ से भी। लेकिन पांच दिन में जो किसानों के साथ हुआ उसकी गूंज हरियाणा, उत्तर प्रदेश और तमाम बाकी राज्यों में भी उठने लगी है। सबसे मुश्किल समय जो डायरेक्ट हिट में मैं बात करूंगा, किसान हरियाणा के अब हिट करने वाले हैं और हिट होगी हरियाणा की अपनी सरकार और दिल्ली के मंसूबे। हरियाणा के किसानों ने आज पंचायत बुलाई थी और जब पंचायत बुलाई तो राजली गांव में हिसार के हजारों किसान इकट्ठा हुए और वहां पर ताऊ शिवलाल यादव, रणधीर मलकपुर, कुलदीप खरड़, प्रकाश गुराना, कृष्ण कुमार, प्रवेश राजली, कृष्ण राजली, कैलाश उमरा, अभयराम सरहेडा, नरेश बुरा खरड़, ऐसे तमाम बड़े किसान नेता इकट्ठा हुए। हजारों के तादाद में लोग इकट्ठा हुए और यह तय हुआ, इस आमली गांव में यह तय हुआ कि किसान रविवार को चौपाटी पर, खेड़ी चौपाटी पर भारी तादाद में ट्रैक्टर और ट्रॉली के साथ जुटेंगे। वहां एक बड़ी सभा होगी। साथ में पचास सदस्यीय जो नेताओं का एक दल है उसमें कुछ निर्णय लिए जाएंगे और उसमें निर्णय ये लिया जाएगा कि हरियाणा का किसान ट्रैक्टर ट्रॉली लेके क्या सिंघु बॉर्डर की तरफ जाएगा।
जो पंजाब के आए हुए किसानों को रोका गया है उन्हें रास्ता सुगम करने के लिए प्रयास करेगा या फिर सीधा दिल्ली के बॉर्डर की तरफ कूच करेगा। ये निर्णय अभी गुप्त रखा गया है, लेकिन प्रशासन के लिए परेशानी जरूर खड़ी हो गई। एक तरफ पंजाब का किसान, उसे रोकने के लिए प्रशासन ने पूरी तरह से ताकत लगा दी हरियाणा के, और हरियाणा में से यदि किसान निकल के रोड पे आ जाता है उस साइड पे shambhu border की तरफ, तो प्रशासन के और पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्सेज जो हजारों के तादाद में खड़े हैं, drone, water cannon, pellet, rubber bullets के साथ, उनके लिए ये समझना होगा कि वो सामने संघर्ष करे या पीछे संघर्ष करे, क्योंकि पीछे से भी हरियाणा के किसान प्रेशर बढ़ सकते हैं। वैसे पुलिस ने खासकर ये जब हरियाणा के किसानों के बीच में जब बातचीत चल रही थी और इकट्ठा होना शुरू हो गया था, तो 12 फरवरी को ही हरियाणा का किसान आंदोलित हो सकता है, ये सोचकर पुलिस ने गैयड़ गांव के पास, बरनाला रोड पे, हिराया बस अड्डे के पास और मुढ़ाल के आगे नेशनल हाईवे पे पीपल पीपला पुल पर नाकाबंदी कर दी है। इन तीनों जगहों से 12 तारीख से लेके आज 17 तारीख तक 5 दिन हो गए, कोई ट्रैक्टर ट्रॉली जाने नहीं दी जा रही है। लेकिन तब किसान रास्ते पे नहीं था। क्या जब भी किसान कल चौपाटी पे मिलेगा, खेड़ी चौपाटी पे, क्या वहां एक संघर्ष देखने को मिलेगा? क्या हरियाणा प्रशासन उन्हें वहां इकट्ठा होने देगा या इकट्ठा होने के पहले ही घर से दबोचेगा? ये आज रात को क्या ऑपरेशन होता है इस पे डिपेंड करता है। दूसरी ओर एक पंचायत लेकर राकेश टिकैत ने भी, जिनके ऊपर सरकारी नेता होने का आरोप लगता रहा, उन्होंने भी जब किसान उग्र हो रहे ये देखते हुए उनको लगा कि वो भी पीछे क्यों रहे, उन्होंने भी एक महापंचायत का आयोजन किया और महापंचायत में उन्होंने भी ललकारा। उन्होंने कहा कि ये सरकार भाजपा की नहीं है, भाजपा की सरकार अटल जी की थी, आडवाणी जी की थी, वहां किसानों की सुनवाई होती थी क्योंकि वो गांव से जुड़े हुए थे। ये सरकार उद्योगपतियों की है, पूंजीपतियों की है। पूंजीपतियों की ये सरकार जमीन बेचना खरीदना जानती है, ये किसानी करना नहीं जानती। पूरे देश में एक सिस्टम चला के अब प्रचार किया जा रहा है कि एमएसपी देने से महंगी चीजें होगी। ये सरासर झूठ है। यदि किसानों को जिंदा रहना है तो उसे संघर्ष करना होगा। तो उन्होंने कहा कि भारतीय किसान यूनियन 21 फरवरी को एसडीएम के ऑफिस के सामने ट्रैक्टर ट्रॉली लेके जाएगा, उन्हें आगाह करेगा कि आने वाले 26 और 27 फरवरी को हम हाईवे पे एक साइड पर ट्रैक्टर और ट्रॉली पार्क करके हाईवे का एक साइड ब्लॉक करेंगे जो गाजियाबाद बॉर्डर दिल्ली की तरफ जाएगा। आधा रास्ता वाहनों के लिए खुला रहेगा। कुल मिलाकर हरियाणा की तरफ से भी, यूपी के तरफ से भी और पंजाब से तो प्रेशर बना ही हुआ है। ऐसे में क्या एमएसपी का अध्यादेश पे कोई बात हो सकती है? क्या एमएसपी को लेके बाकी मांगों को चुनाव तक टाला जा सकता है? कई कयास लगाए जा रहे हैं। दूसरी ओर फिर एक किस्त जारी हुई है किसान आंदोलन के बीच में ही, जो छह हजार रुपए वाली होती है दो हजार की किसानों के लिए। लेकिन कुल मिलाकर सरकार की तमाम योजनाओं और सरकार के तमाम दावों के बाद, बड़े-बड़े विज्ञापन के बाद भी इस देश का किसान जानता है कि एक्चुअली उसके साथ हो क्या रहा है। पुराने वीडियोज, कहीं और के वीडियोज, कहीं और के नाम से इस आंदोलन को भी बदनाम करने के लिए ट्रोल सेना लगी हुई है, लेकिन वो लगातार एक्सपोज भी हो रही है। जैसे कि किसान, खालिस्तानी किसान आंदोलनकारी मंदिर को लूट रहे, 2019 का वीडियो दिखाकर, जब किसान आंदोलन भी नहीं था। पंजाब में एक घटना हुई थी कि सरदारों और हिंदुओं के बीच में झगड़े हो गए थे, मंदिर की दुकानें आसपास की तोड़ी गई थी। वो वीडियो बार-बार दिखाया जा रहा है। कुल मिला के भाजपा की या सत्ता पक्ष के ही जो सिंपथाइजर है, उन्हें ये बात गले नहीं उतर रही है कि मोदी जी को कोई चैलेंज कैसा दे रहा है। वो अपने मोदी जी को हिट होते हुए दिखाई नहीं देते, लेकिन मोदी जी प्रधानमंत्री है इस देश के। यदि 60% आबादी इस देश के आंदोलित हैं तो प्रधानमंत्री जी को उनकी बात सुननी तो चाहिए। सिर्फ मन की बात करने से काम नहीं होगा। कुल मिलाकर अब तक तो सिर्फ पंजाब का किसान आंदोलित ही नहीं था, वो रबर की बुलेट भी खा रहा था, आंसू गैस भी झेल रहा था, पतंग से ड्रोन काट रहा था, और ये जुगलबंदी और ये जो छुटपुट की लड़ाई सिंघु बॉर्डर पे और दूसरे पंजाब के बॉर्डर पे चल रही थी। लेकिन अब हरियाणा के अंदर से यदि किसान दोहरी मार करता है, दिल्ली को कुछ करता है या पंजाब के किसानों की मदद के लिए जाता है तो ये सैंडविच हो जाएगी पुलिस, एक तरफ पंजाब एक तरफ हरियाणा का किसान, और हरियाणा के पुलिस को अपने किसानों पे गोलियां बरसाना भी मुश्किल होगा। तीसरी तरफ टिकैत ने भी हुंकार भरी है और उत्तर प्रदेश में इस आंदोलन के मद्देनजर और कोई आंदोलन खड़ा नहीं हो, इसके लिए योगी सरकार ने छह महीने के लिए एस्मा लगाया है, एसेंशियल सर्विसेज मैनेजमेंट एक्ट। इसके तहत कोई भी सरकारी कर्मचारी यदि आंदोलन करता है तो बिना वारंट को उसको अरेस्ट किया जा सकता है। किसी भी सरकारी कर्मचारी का आंदोलन का अधिकार छह महीने के लिए अब समाप्त है यूपी में। इसके पहले भी ऐसा हुआ है यूपी में। तो कुल मिला के आंदोलन से सरकारें डरी हुई है और किसान आंदोलन ने जिस तरह से आग पकड़ी है उससे अब सरकार भी डबल माइंड में है या असमंजस की स्थिति में है, करे तो क्या करे। पहले ये कहा जाता था कि सिर्फ आम आदमी पार्टी इसको हुसका रही है या कांग्रेस और बाकी विरोधी पक्ष पंजाब के किसानों को गुमराह कर रहा है, इसलिए वो आंदोलित है। लेकिन उनके पांच दिन के संघर्ष के बाद हरियाणा का किसान भी जाग उठा, जो रविवार के दिन उसने पहली हुंकार भरने का ऐलान किया। इधर यूपी का किसान भी इक्कीस तारीख की बात कर रहा है। हो सकता है अठारह तारीख के रविवार को कुछ समाधान निकले और ये आंदोलन ही समाप्त हो। आंदोलन से देश का नुकसान भी हो रहा है, लेकिन फिर करोड़ों का नुकसान देश का हो रहा है, इसलिए कई लोग बोल रहे हैं। लेकिन किसान जो लगातार नुकसान झेल रहा है उसकी बात कोई नहीं करता। जब अपने पूंछ पे पर पड़ता है तो सबको दर्द होता है। तो किसान ये दर्द कई सालों से झेल रहा है। सरकारें आती है जाती है, किसानों को आश्वासन देती रहती है और किसान वही के वही। कुल मिला के आज हरियाणा के किसानों ने हिट किया है अपनी खुद की सरकार को ही और दिल्ली के दरबार के मंसूबे। आज इतना ही, फिर सोमवार को आऊंगा किसी विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा यूट्यूब चैनल News Launcher.